Hi students, आज हम ईवीएस का क्लास थ्री का थर्ड लेसन पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है Water O' Water. यहाँ पे हमें एक वाटर के बारे में पोयम दिया गया है, जहाँ पे वाटर का इम्पोर्टेंस बताया गया है कि वाटर हमारी लाइफ में कैसे इम्पोर्टेंट है। तो हम देख सकते हैं और हमने फील भी किया है कि without water we can't imagine our life. बिना पानी के हम अपनी लाइफ को इमेजिन नहीं कर सकते, उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। बिना पानी के आप कितना टाइम रह सकते हो? नहीं रह सकते। तो ये वाटर हम कौन-कौन से एक्टिविटीज़ में यूज़ करते हैं? जब से हम उठते हैं, फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग हम वाटर का यूज़ करते हैं। सबसे पहले किस में यूज़ करते हैं? For brushing, bathing, drinking, cooking, watering the plants, फिर वॉशिंग क्लोथ्स, वॉशिंग यूटेंसिल्स, बर्तन साफ करने में। आपने देखा होगा मम्मी को cleaning the house, house clean करने में। तो वाटर हमारे बहुत सारा, अ, कामों में यूज़फुल होता है। तो यहाँ पे हम वाटर की पोयम पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है Water O' Water. चलो, और एक और भी बात आपको पता होगी कि सब बोलते हैं save water, water will save us. Water को अगर हम बचाएंगे तो वाटर हमें बचाएगा। तो यहाँ पे हम पोयम स्टार्ट करेंगे। Don't waste water, water is precious. यहाँ बोला गया है कि वाटर को वेस्ट नहीं करना चाहिए। वाटर is precious यानी कि बहुत ही इम्पोर्टेंट एक संपत्ति है हमारी, जो हमें नेचर से मिली हुई है। Water is life, water is precious. Water ही जीवन है, पानी, पानी ही हमारा जीवन है। वाटर is precious, बहुत कीमती है। Tip tip tip, oh the water falls. यहाँ बोला गया टिप टिप टिप, ये कौन सी आवाज़ है? वाटर ड्रॉप्स की आवाज़ है। ओह द वाटर फॉल्स, पानी की गिरने की आवाज़ होती है ये। Overflowing the rivers, lakes and ponds. ये पानी कहाँ हमें देखने को मिलता है? तो रिवर्स में, नदियों में, लेक्स में, तालाबों में, पॉन्ड्स में हमें पानी मिलता है। Waves of ocean gallop like a horse. Waves of ocean यानी समुद्र की लहरें हैं, उसकी आवाज़ कैसी होती है? गैलोप लाइक अ हॉर्स, जैसे कि हॉर्स के चलने की जैसी आवाज़ होती है वैसी ये लहरों की आवाज़ हमें लगती है। Don't waste water, water is precious.
Taking form of icebergs on hill tops, boil it, heat it, turns into vapour. यहाँ पे हमें बोला गया है ये जो हमारा वाटर जो है वो अलग-अलग फॉर्म्स में मिलता है, हमें देखने को मिलता है। जैसे कि अगर हम आइस को ठंडा कर देंगे, जैसे कि फ्रीज़र में आप रख देते हो, कोई ट्रे में पानी भर के रख दोगे तो क्या बन जाता है, आइस क्यूब्स बन जाते हैं। तो यहाँ पे हमें वही बोला गया है, taking form of icebergs on hill tops. बड़े-बड़े जो पहाड़ होते हैं तो वहाँ पे ठंडी की सीज़न में वो पहाड़ों पे बर्फ़ जम जाती है, यानी कि वाटर एक आइस क्यूब का फॉर्म ले लेता है जो सॉलिड फॉर्म होता है। यही वाटर को अगर आप बॉईल करते हो, हीट करते हो तो क्या बन जाएगा, टर्न्स इनटू वेपर। अगर इसको आप बॉईल करते हो, उसको उबालते हो तो क्या बन जाएगा, वेपर बन जाएगा। वेपर यानी क्या, तो आपने देखा होगा कि अगर मम्मी पानी उबालती है तो पानी उबालने के बाद जो एक धुएँ जैसा निकलता है पानी में से, उसको हम वेपर बोलते हैं। तो यहाँ पे हमें, अ, वाटर के थ्री फॉर्म्स देखने को मिले हैं, जैसे कि आइस, वेपर और वाटर। जो आइस है वो सॉलिड फॉर्म है, वाटर है वो लिक्विड फॉर्म है और वेपर जो है वो गैसियस फॉर्म है। Keeping singing the songs of springs, water is life, water is precious. यहाँ पे बोला है कीपिंग सिंगिंग, ये गाता रहता है द सॉन्ग ऑफ स्प्रिंग्स। झरना, झरना आपने देखा है जो पहाड़ों में या पत्थरों में, एक दूसरे पत्थरों में टकरा टकरा के पानी आगे बढ़ता जाता है, तो तब जो आवाज़ होती है जो ऐसा ऐसा लगता है कि पानी सॉन्ग गा रही है। Water is life, water is precious. यहाँ आगे हमें बताया गया है कि वाटर किसको ज़्यादा चाहिए, किसके लिए ज़्यादा नीडेड है। और यहाँ जो चीज़ बताई गई है जो बिना वाटर के पॉसिबल नहीं है, वो लोग जिंदा रह ही नहीं सकते, जैसे कि giving life to crops, plants and trees. ये जो वाटर है किसको लाइफ देता है, क्रॉप्स को। जैसे कि खेतों में जो धान उगते हैं, अनाज उगता है, उसको लाइफ देता है, प्लांट्स को लाइफ देगा, ट्रीज़ को लाइफ देगा। यहाँ आप एक एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हो, अगर आपके घर के आंगन में कोई प्लांट लगा हुआ हो तो उसको आप थोड़े टाइम के लिए पानी नहीं दोगे, दो तीन दिन तक नहीं दोगे, पानी नहीं दे रहे तो वो मुरझा जाता है। वैसे ही अगर थोड़े टाइम फिर ये मुरझा जाता है और फिर आप पानी दोगे तो वो फिर से खिल जाएगा। तो यहाँ पे ये सबको लाइफ देता है। बिना पानी के ना क्रॉप्स उग सकते हैं, ना प्लांट्स उग सकते हैं और ना ट्रीज लॉन्ग टाइम के लिए जिंदा रह सकते हैं।
Running in human body nourishing animals and birds. हमारी बॉडी में भी सेवेंटी परसेंटेज ऑफ वाटर होता है। हमारी बॉडी में भी कुछ पार्ट पानी का बना हुआ है। अगर हम लॉन्ग टाइम के लिए पानी नहीं पीते हैं तो हम अनकॉन्शियस बन जाते हैं, यानी कि बेहोश हो जाते हैं, डिहाइड्रेशन हो जाता है, चक्कर आने लगते हैं। यानी कि वाटर जो है ह्यूमन बॉडी में भी है और ये एनिमल्स और बर्ड्स को भी लाइफ देता है। Water is life, water is precious. Water life है, पानी ही जीवन है, वाटर बहुत ही कीमती है, इसीलिए इसको सेव करना चाहिए। Don't waste water, water को वेस्ट नहीं करना चाहिए। यहाँ हमें बार बार से एक ही चीज़ बोली गई है, water is life, water is precious. तो आप पहले सोचो कि वाटर आता कहाँ से है। तो जैसे हमें पहले बताया गया है कि वाटर रिवर्स में है, पॉन्ड्स में है, लेक्स में है, ओशन में है। लेकिन क्या ओशन का पानी आप पी सकते हो? सी का पानी पी सकते हो? नहीं। क्यों नहीं पी सकते? क्योंकि वो सॉल्टी वाटर होता है। तो ये जो नदियाँ है, वेल्स है, कुएँ है, वहाँ पानी कहाँ से आता है? तो ये पानी कौन देता है वहाँ पे? तो रेन वाटर। जब बारिश होती है तब ये सब पानी रिवर्स में आता है, वेल्स में आता है, आता है, वैसे हमें पानी मिलता है। During drought there is stress, life seems to be in pain. यहाँ बोला गया ड्यूरिंग ड्रोट। ड्रोट यानी क्या? मैंने जैसे अभी आपको बताया बारिश के बारे में, तो ये ड्रोट जो वो ऐसी सिचुएशन है जब बारिश नहीं होती है, जब रेन नहीं होगी, अगर लगातार तीन चार साल तक रेन नहीं होगी तो सूखा पड़ जाता है। अगर सूखा पड़ जाएगा तो न रिवर में पानी होगा, न डैम में पानी आएगा, न ओशन में, सॉरी, न रिवर्स में होगा, न लेक्स में होगा, न वेल में पानी रहेगा। तो वो सिचुएशन में क्या होता है, सब जो क्रॉप्स है, प्लांट्स है, ट्रीज है, वो सब सूख जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन को ड्रॉट बोलते हैं। तो जब ड्रॉट होता है तो देयर इज स्ट्रेस, तब हमें स्ट्रेस लगता है, चिंता होने लगती है। Life seems to be in pain, life में पेन होता है, यानी कि हमें दुख होता है। जब बारिश नहीं होगी, कुछ खाने को नहीं मिलेगा, तो हमें पेन तो होने वाला ही है। अब दूसरी सिचुएशन यहाँ पे बताई गई है फ्लड्स की। फ्लड्स यानी जब बहुत ज़्यादा बारिश होगी, जब सब जगह पे पानी भर जाएगा, नदियाँ ओवरफ्लो हो जाएगी, तब ये सिचुएशन जो होती है उसको बोलते हैं floods.
During floods there is stress and fright. यहाँ बोला है ड्यूरिंग फ्लड्स यानी कि जब ये बाढ़ आ जाती है, फ्लड्स यानी कि बाढ़ आना, नदियाँ फुल हो जाएगी तो ये रिवर्स का पानी विलेजेस में, सिटीज़ में आ जाता है, तब सबके घर डूब जाते हैं, सब सामान तहस महस हो जाता है, लाइफ भी ख़त्म हो जाती है। तब ये हमें फ्राइट यानी कि डर लगता है। A well, tap और hand pump fill the filled with water. Tap यानी कि हमारे घर में जो नल लगा हुआ है वहाँ से हमें पानी मिलता है। Hand pump filled with water, ये सब जगह से हमें पानी मिल सकता है। ये water is life, water is precious. तो यहाँ पे जहाँ जहाँ से हमें पानी मिलता है उसको हम बोल सकते हैं सोर्सेस ऑफ वाटर। यहाँ पे हमारी ये पोयम फिनिश हो रही है और अब आगे हम उसकी एक्टिविटीज़ के ऊपर जाएंगे। Do you know any poem और सॉन्ग ऑन वाटर? क्या पानी के बारे में कोई सॉन्ग या पोयम आपको आती है? अगर आती है तो आप रिसाइट कर सकते हो, बोल सकते हो। What are the different kinds of effect of water mentioned in the poem? यहाँ पे कौन-कौन सी इफेक्ट बताई गई है वाटर के बारे में पोयम में, वो एक बार फिर से हम देखते हैं। तो देखो यहाँ पे बोला है ना, waves of oceans gallop like a horse. फिर दूसरे क्या दिखाया गया है, वाटर गिव्स लाइफ। किसे लाइफ देती है? क्रॉप्स को, प्लांट्स को, रिवर ट्रीज को। फिर हमारी बॉडी में भी वाटर है जो एनिमल्स और बर्ड्स को भी नरिशमेंट देती है। फिर दूसरा, वाटर कोजेज स्ट्रेस। ये जो वाटर अगर ज़्यादा होगा यानी कि रेन ज़्यादा हो जाएगी तो फ्लड्स आ जाएगा, अगर कम होती है तो ड्रॉट हो जाएगी। तो यहाँ पे ये सब अलग-अलग इफेक्ट के बारे में हमें बताया गया है। सेकंड एक्टिविटी है, tick the activities for which water is needed. यानी कि यहाँ पे हम वो एक्टिविटी पे टिक करेंगे जहाँ पे हमें वाटर चाहिए। सबसे पहले दिया गया है टू प्ले। क्या खेलने के लिए water is needed? No. To sing, गाने में चाहिए? No. To row a boat, क्या बोट चलाने के लिए? यस, क्योंकि बोट में हम चलाते हैं तो वो बोट तो किस में चलती है? पानी में ही चलती है। तो यहाँ पे हम टिक करेंगे। सेकंड नीचे देखो, नीचे की लाइन में टू राइट, क्या लिखने में चाहिए? नो। टू मेक टी, चाय बनाने के लिए? यस, तो tick do.
टू नीड डो, इसका मतलब क्या है? आपकी मम्मी जब रोटी बनाती है तो रोटी बनाने से पहले क्या करती है? आटा गूंथती है। तो यहाँ पे टू नीड डो यानी कि आटा गूंदना, तो यहाँ पे हम टिक करेंगे। टू रन अ फैन, क्या फैन चलाने के लिए चाहिए? नो, फैन चलाने के लिए क्या चाहिए? Electricity. To paint pictures, pictures paint करने के लिए, तो अगर वाटर कलर से अगर हम पेंट करते हैं तो यहाँ पे वाटर चाहिए, तो tick do. To grow plants, plants को उगाने के लिए ये तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो tick do. What can you do without water, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आप बिना पानी के कर सकते हो? तो आप स्पीकिंग कर सकते हो, बोल सकते हो, डांसिंग कर सकते हो, डांस कर सकते हो, राइटिंग कर सकते हो, प्लेइंग कर सकते हो। What you can not do without water, आप क्या बिना पानी के नहीं कर सकते, यानी कि कौन सी चीज़ में ज़्यादा वाटर यूज़ होता है, यानी कि कौन सी चीज़ें हैं जिसमें पानी यूज़ होता है। तो to bath, to drink, clean house, water the fields, ये सब। ओके, अब नीचे देखो एक और एक्टिविटी दी गई है, वाटर मोर और लेस, यानी कि पानी का यूज़ ज़्यादा किस में होता है और लेस किस में होता है। तो क्या दिया गया है यहाँ पे? Arrange the following on the basis of the amount of water that is needed for each of the activities. Begin with the activity that needs the most water. यानी कि हम सबसे पहले वो एक्टिविटी लिखेंगे जिसमें सबसे ज़्यादा पानी यूज़ होता है। तो सबसे पहला दिया गया है बॉक्स में टू बाथ, यानी कि नहाने के लिए, टू ड्रिंक यानी कि पानी पीने के लिए, टू क्लीन द हाउस घर की सफाई के लिए, to water the fields, fields यानी कि खेतों में, टू नीड द डो आटा गूंदने में, टू कुक द फूड. तो इसमें से सबसे ज़्यादा पानी किस में यूज़ होता है? तो टू वाटर द फील्ड्स, जो फोर्थ नंबर के बॉक्स में दिया गया है, टू वाटर द फील्ड्स. खेत जो है, फील्ड्स जो है वो लार्ज एरिया ऑफ लैंड होता है और जहाँ पे क्रॉप्स उगाए जाते हैं तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा पानी यूज़ होता है। तो इसको हम फर्स्ट नंबर में लिखेंगे क्योंकि सबसे मोर वाटर इसी में यूज़ होता है। उसके बाद किस में यूज़ होगा? टू क्लीन द हाउस, जो थर्ड नंबर के बॉक्स में दिया गया है, तो उसको हम देंगे सेकंड नंबर। और उसके बाद किस में ज़्यादा यूज़ होगा? टू बाथ, नहाने में। फिर किस में होगा? टू नीड द डो, आटा गूंदने में, या टू कुक द फूड, या खाना पकाने में। अगर यहाँ पे हम अपने फैमिली के हिसाब से डालें तो वो ठीक रहेगा। अगर आपके घर में ज़्यादा इंसान है तो आप ज़्यादा आटा लगाते हो, ज़्यादा फूड बनाते हो, तो जो अगर ज़्यादा आटा गूंदा जाता है तो उसको आप नंबर फोर दे सकते हो या फिर फाइव नंबर दे सकते हो, यहाँ आप ऑल्टरनेट दे सकते हो। और लास्ट में आएगा टू ड्रिंक वाटर, यानी पानी पीने के लिए। यहाँ एक और एक्टिविटी है वाटर फ्रॉम वेयर, यानी कि कहाँ से पानी मिलता है। In the poem you read about rivers, waterfalls, lakes and springs. We get water from all these places. हम हमें ये सब जगह से पानी मिलता है। From where do you get water? Put a circle around those places that are either in your house or around it. यहाँ पे हम यहाँ जो हमें नाम दिए हैं वो सब जगह से हमें पानी मिलता है, लेकिन हमें वो उसके ऊपर सर्कल करना है जो आपके घर में हो या आपके अराउंड हाउस, आपके घर के नज़दीक में हो। चलो लेक, क्या तालाब है आपके घर के नज़दीक? तो सर्कल कर सकते हो, अगर नहीं है तो मत करो। वेल यानी कि कुआं, ट्यूबवेल यानी बोरवेल जो बोलते हैं उसको हम ट्यूबवेल बोलेंगे। Waterfall, handpump, river, stream, tap. Tap तो सबके घर में होता है, यहाँ तो आप सर्कल कर ही सकते हो। टैंक यानी कि टंका जो आपके घर के टेरेस पे रखा होता है, जो ब्लैक कलर का होता है, येलो कलर का होता है, वाइट कलर का होता है, तो इसके ऊपर भी सर्कल कर सकते हैं। सी समुद्र, समुद्र। हॉट वाटर स्प्रिंग, यहाँ पे हॉट वाटर स्प्रिंग यानी कि क्या कि आ, पानी ज़मीन में से गर्म पानी आता है। क्या आपके घर के नज़दीक में ऐसा कोई जगह है जहाँ पे गर्म पानी आता हो? ऐसे नेचुरली आना चाहिए, ऐसे नल में से नहीं मैं बोल रही हूँ। ओके, नेक्स्ट है activity think and write. First question है, have you seen hot water coming out of the ground where? क्या आपने देखा है कि ग्राउंड यानी कि ज़मीन में से गर्म पानी आता हो, ऐसी कोई जगह देखी है क्या? तो कहाँ पर है? तो एक अगर हम देखें तो तुलसी श्याम जो बहुत ही फेमस जगह है, और अगर हमारी बात करें तो हमारे नज़दीक में भी एक जगह है जहाँ पे ऐसे गर्म पानी अंडरग्राउंड यानी कि ग्राउंड में से निकलता है, जो आप अपने पेरेंट्स को पूछ के इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हो। तो आप पूछो अपने पेरेंट्स से। सेकंड क्वेश्चन है, does any river flow across your village और city? If yes, write its name. क्या आप जो विलेज में रहते हो, जो सिटी में रहते हो, उसके नज़दीक में कोई रिवर है तो उसका नाम लिखो। तो हमारे नज़दीक में तो एक रिवर है जहाँ पे हम जो ये गणपति विसर्जन के लिए जाते हैं, शेडी नदी, हरिओम आश्रम जाता है ना, तो वहाँ पर जो रिवर है उसका नाम हमें लिखना है। Do you know the names of any rivers? क्या आपको दूसरी कोई रिवर्स के नाम पता है? तो उसके नाम लिखना है। तो कौन कौन सी रिवर्स है? तो गंगा तो सबको पता है, बराबर। गंगा, यमुना, शेडी, वात्रक, ये सब रिवर्स के नाम है। चलो यहाँ पे एक दूसरा एक्टिविटी है जो आपको थिंक एंड टेल यानी सोचना है और बताना है। At home where do you get drinking water from? आपके घर पे आपको पीने का पानी कहाँ से मिलता है? Where do you go to fetch water? अगर पानी नहीं आ रहा है, कोई जगह ऐसी होती है जहाँ पे पीने का पानी घर घर में टैप नहीं लगा होता है तो उनको बाहर से पानी लाना पड़ता है, जैसे कुएं से खींच के लाना पड़ता है। तो ऐसी भी कोई जगह होती है, ऐसे भी कोई गांव होते हैं, तो उनके लिए ये क्वेश्चन है। How much time does it take to bring the water? और उनको कितना टाइम लगता है बाहर से पानी अगर लेकर आते हैं, कुएं में से लेकर आएंगे, ऐसा कोई है तो कितना टाइम लगता है। Why do we need to store water? क्यों हमें पानी स्टोर करके रखना चाहिए? तो वाटर स्टोर करके इसलिए रखना चाहिए, अगर कभी ऐसे सिचुएशन हो घर में पानी नहीं आ रहा है, टंकी खाली हो गई हो, तो अगर स्टोर किया हुआ वाटर हो तो हम उसका यूज़ कर सकते हैं। Who fetches and stores water in your house? आपके घर में कौन पानी स्टोर करता है? मम्मी करती है, ग्रैंडमा करते हैं, पापा करते हैं, ग्रैंडफादर करते हैं, क्या आप भी करते हो? Do you and your neighbours bring water from the different place? Why? क्या आप या आपके पड़ोस वाले बाहर से पानी लेकर आते हैं, तो क्यों लेकर आते हैं? यहाँ पे एक और एक्टिविटी दी गई है, fill the colour. Colour the pictures of those containers which you use for storing water. यहाँ पे आपको ये पिक्चर्स देखने हैं और यहाँ आप एक और चीज़ कर सकते हो कि ये जो पिक्चर्स दिए गए हैं उसमें आप जिसमें स्टोर करते हो वाटर का पानी भरते हो, वैसे पिक्चर्स आपकी नोटबुक में बनाओ और उसमें कलर फिल करो। ये आपको खुद करना है। यहाँ पे एक और एक्टिविटी है जो है चकू इज़ कंफ्यूज्ड। यहाँ पे चकू जो है वो कंफ्यूज्ड है। क्यों कंफ्यूज्ड है वो यहाँ पे दिया गया है।
तो यहाँ पे आपको दो ग्लास दिख सकता है जिसमें कुछ फिल किया हुआ है। तो क्या फिल किया हुआ है हम ये जब रीड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो दो पिक्चर दिए गए हैं कि ऊपर दो ग्लास है, नीचे एक ग्लास और छोटा सा एक ग्लास दिया गया है। तो हम देखते हैं कि क्या यहाँ पे बोला गया है। Ruchan and Chaku were feeling very thirsty. यहाँ जो रुचान और चकू है उन दोनों को बहुत थ्रस्टी फील हो रहा है, उनको प्यास लगी है। Their uncle gave both of them mango panna in steel tumbler. उनके अंकल ने दोनों को एक स्टील के टम्बलर में मैंगो पन्ना दिया है, मैंगो का दिया है। But Chaku wanted the drink only in glass tumbler. लेकिन चकू को सिर्फ ग्लास के टम्बलर में, ग्लास में ही, कांच के ग्लास में ही पानी पीना, ये मैंगो पीना है, मैंगो पन्ना पीना है। Her uncle poured the panna into a glass tumbler, जो हम सेकंड पिक्चर में देख सकते हैं। पहले जो पिक्चर में वो स्टील का है और जो सेकंड पिक्चर में है उसमें एक स्टील का है और एक ग्लास का है। तो यहाँ पे उसके अंकल ने किसको, चक्कू को एक स्टील में से उसको ग्लास वाले टम्बलर में दे दिया है पानी, सॉरी मैंगो पन्ना दिया है। But Chaku was not happy. तो यहाँ चक्कू हैप्पी नहीं है, क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो पिक्चर में जो ग्लास का टम्बलर है वो छोटा दिख रहा है और स्टील का है वो बड़ा दिख रहा है। लेकिन यहाँ पे उसकी चौड़ाई देखो तो जो स्टील का ग्लास है, स्टील का टम्बलर है वो उसकी जो चौड़ाई है वो छोटी है, जबकि ग्लास की चौड़ी थोड़ी ज़्यादा है, थोड़ी चौड़ाई ज़्यादा है। तो यहाँ पे दोनों में कुछ फ़र्क नहीं था, फिर भी चक्कू कंफ्यूज्ड है। यहाँ पे एक और एक्टिविटी दी गई है। Given in the grid are some places where water is found. यहाँ पे सब जगह के नाम दिए गए जहाँ से हमें पानी मिलता है, जहाँ पानी दिखता है हमें कि जहाँ से हमें पानी मिलता है वो सारी जगह के नाम एक ऑलरेडी अपने कलर करके दिया हुआ है। ये वाटरफॉल यानी कि पहाड़ों से जो पानी गिरता है वो। Find any seven of them and put a oval around each, और उसके अराउंड हमें एक सर्कल बना देना है। तो यहाँ पे कौन-कौन से नाम दिए गए हैं, तो सबसे पहले तो वाटरफॉल है, दूसरा हमें ढूंढना है, यहाँ पे लेक दिया गया है, मैं आपको नाम बता देती हूँ जो आपको खुद से फाइंड करना होगा। तो लेक दिया गया है, सी दिया गया है, ओशन दिया गया है, रेन, रेन भी है जहाँ से रेन से हमें पानी मिलता है, वेल कुआँ भी है, पॉन्ड भी है। Every seven places already is given here but you have to find it. Okay, तो यहाँ पे हमारा ये लेसन फिनिश हो रहा है। Okay, bye.